टीम इंडिया ने मैंचेस्टर के ओल्ट्रेफिर्ट ग्राउंड में खेले के पहले T20 मुकाबले में इंगलेंड को बुरी तरह से धोबी पचार दे दी भारती टीम ने आठ विकेट से मुकाबला अपने नाम कर लिया इस मैच के हीरो कुलदीप यादव और केल राहुल रहे मगर मैच में एक मौका ऐसा भी आया जब मैच का एक हीरो यानि कुलदीप यादव दूसरे हीरो केल राहुल पर बुरी तरह से भढ़क गया बड़क भी इतना गए कि कुल्दीप मैदान पर ही राहुल को बुरी-बुरी गालियां तक देने लगे लेकिन फिर विराट ने अदभुद बतला लिया बदाते हैं आपको क्या हुआ था तब ये वाक्या इंग्लेंड की पारी के 18 ओवर में हुआ जब कुल्दीप यादो अपने कोटे का आखरी ओवर कर रहे थे कुल्दीप के ओवर की दूसरी बॉल पर जोस बटलर ने मिडान की तरफ शॉट मारा और बॉल हवा में गई केल राहुल ने विराट कोहली को रोक दिया और कहा कि वो ही कैश पकड़ेंगे लेकिन राहुल कैश नहीं पकड़ पाए कैश चोड़ने पर कुल्दीप यादो बुरी तरह से नाराज हो गे और राहुल को बहुत कुछ कहने लगे यहां तक कि राहुल को कुल्दीप गालियां भी देने लगे कुल्दीप का ऐसा रोधरूप पहले कभी नहीं दिखा था खुद विकीट की पर महिंदर सिंग धोनी भी कुल्दीप को बेस देखते रहे कि आखिर कुल्दीप को हुआ क्या लेकिन इसके दो बॉल बाद ही विराट कोली ने राहुल की भरपाई कर दी और बटलर से बदला भी ले लिया इस बार लॉग ओन पर विराट कोली ने बटलर का शानदार कैच पकड़ा और कुल्दीप यादों ने पहली बार अपने करियर में पांच विकर लेने का कारणाम भी कर लिया हरांगे बटलर के आउट होते ही सब कुछ ठीक भी हो गया राहुल और कुल्दीप एक दूसरे से गले मिलते हुए भी दिखे कुल्दीप ने कमाल की गैन बाजी की लेकिन पहली बार कुल्दीप इतने गुस्से में नजर आये थे फ्लेम मीडिया रिपोर्ट